हेलो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है Vardhana dynasty, यानी आज हम Vardhana dynasty के बारे में पढ़ेंगे। तो Vardhana dynasty के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, इससे पहले हमने पढ़ा है MAHAJANPADA PEIOD के बारे में, फिर हमने मौर्य एम्पायर के बारे में पढ़ा, मौर्य एम्पायर के बाद में शुंग डायनेस्टी के बारे में, शुंग डायनेस्टी के बाद में कण्व डायनेस्टी, कण्व डायनेस्टी के बाद में सातवाहन डायनेस्टी, और सातवाहन डायनेस्टी के बाद में हमने Gupta dynasty पढ़ी, और Gupta dynasty के बाद में जो हमारी बुक में दी हुई है वो है वर्धन डाय-, Vardhana dynasty. तो आज हम Vardhana dynasty की शुरुआत करेंगे, किसने इसकी स्थापना की, कौन-कौन इसके रूलर रह चुके हैं, वो हम सब इस वीडियो में देखेंगे। तो post Gupta dynasty, post Gupta dynasty कौन सी डायनेस्टी होती है जो कि गुप्त डाय-, गुप्त एम्पायर या गुप्त वंश के डिक्लाइन होने के बाद में जो जो डायनेस्टियाँ आई है उन्हीं को कहा जाता है पोस्ट Gupta dynasty. जिस प्रकार हमने पोस्ट मौर्य डायनेस्टी देखी थी, कौन सी post Maurya dynasty, post Maurya dynasty कौन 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 सी थी? तो post Maurya dynasty Shunga dynasty, Kanva dynasty और सातवाहन डायनेस्टी थी। तो उसी प्रकार से गुप्त एम्पायर, गुप्त एम्पायर या गुप्त वंश समाप्त होने के बाद में जो जो इस डायनेस्टी की स्थापना होती है वो हम पढ़ेंगे। कौन कौन सी डायनेस्टी? Vardhana dynasty, ठीक है, जिसमें वर्धन से रूल करते थे। और फिर चालुक्यास, जो चालुक्यास थे गुप्त एम्पायर में जो रूल कर रहे थे, गुप्त एम्पायर के समय जो थे प्रेजेंट चालुक्यास, उन्होंने अपनी नई डायनेस्टी चालू की जिसका नाम था चालुक्यास डायनेस्टी, चालुक्य डायनेस्टी। और जो पल्लवास थे उन्होंने अपनी पल्लव डायनेस्टी की शुरुआत की। इस प्रकार से पोस्ट Gupta dynasty की शुरुआत होती है। अब जो नॉर्थ की साइड में वो है Vardhana dynasty, और, अ, जो साउथ इंडिया की तरफ में जो थी वो थी चालुक्य डायनेस्टी और पल्लव डायनेस्टी। चालुक्य डायनेस्टी में चालुक्यास रूल करते थे, पल्लव डायनेस्टी में पल्लवास रूल करते थे। ठीक है, बात आ गई समझ में। तो नॉर्थ की तरफ जो रूल कर रही थी वो Vardhana dynasty, और साउथ की तरफ जो कर रही थी वो चालुक्य डायनेस्टी और पल्लव डायनेस्टी, पल्लव डायनेस्टी। तो अब हम सबसे पहले देखेंगे Vardhana dynasty के बारे में जो कि नॉर्थ में रूल कर रही थी, फिर हम इनके बारे में देखेंगे जो कि साउथ में रूल कर रही थी। ये Vardhana dynasty कब आई है, इससे पहले कौन सी डायनेस्टी थी? तो इससे पहले Gupta dynasty थी। हमने देखा था कि सेकंड नंबर सबसे बड़ी डायनेस्टी थी। सबसे पह-, पहले, सबसे पहले जो बड़ी डायनेस्टी थी वो मौर्य डायनेस्टी थी, और मौर्य डायनेस्टी के बाद में जो सेकंड डायनेस्टी आई वो Gupta dynasty. तो Gupta dynasty के डिक्लाइन होने के बाद में इन छोटी-छोटी डायनेस्टियों की स्थापना होती है। तो ये आपका क्लियर हो गया होगा कॉन्सेप्ट। तो अब हम शुरुआत करते हैं Vardhana dynasty की, कुछ बेसिक चीज़ देखेंगे। तो फाउंडर जो हैं वो पुष्यभूति वर्धन हैं, जो कि गुप्तास के लैंडलॉर्ड थे यानी ज़मींदार थे। और स्टेबलाइज्ड Vardhana dynasty यानी जो पुष्यभूति वर्धन जो होते हैं वो Gupta dynasty के डिक्लाइन होने के बाद में, कौन सी डायनेस्टी, Gupta dynasty के डिक्लाइन होने के बाद में अपनी नई डायनेस्टी की स्थापना करते हैं, जिसका नाम होता है Vardhana dynasty. और फर्स्ट रूलर जो होते हैं वो Vardhana dynasty के वो पुष्यभूति वर्धन होते हैं। जाहिर सी बात है पुष्यभूति वर्धन फाउंडर हैं तो फर्स्ट रूलर जो हैं वो भी यही होंगे Vardhana dynasty के। वापस बताता हूँ, Vardhana dynasty के जो फाउंडर हैं वो कौन है, पुष्यभूति वर्धन। पुष्यभूति वर्धन कौन थे, तो गुप्तास के लैंडलॉर्ड थे। जब Gupta dynasty रूल, गुप्त वंश जब रूल कर रहा था उस समय के जमींदार थे। और स्टेबलाइज यानी Vardhana dynasty की स्थापना कौन करते हैं, पुष्यमित्र वर्धन, पुष्यभूति वर्धन। और ये जो है वो फर्स्ट रूलर हैं Vardhana dynasty के। जाहिर सी बात है फाउंडर ही हैं तो फर्स्ट रूलर भी यही होंगे। तो अब आप जो हैं Vardhana dynasty का एरिया देख सकते हैं। इस इस एरिया पर Vardhana dynasty के जो रूलर थे वो रूल करते थे। ये एरिया है। और एक मैप और देख सकते हैं, इस एरिया पर रूल करते थे जो Vardhana dynasty के रूलर थे। Vardhana dynasty के कौन कौन से रूलर थे, सबसे पहले जो थे वो पुष्यभूति, पुष्यभूति वर्धन, फिर प्रभाकर वर्धन, प्रभाकर वर्धन के बाद में फिर आते हैं राज्यवर्धन, राज्यवर्धन के बाद में आते हैं हर्षवर्धन। अब हम बात करेंगे जो सेकंड रूलर थे Vardhana dynasty के, कौन से डायनेस्टी के, Vardhana dynasty के जो सेकंड रूलर थे प्रभाकर वर्धन। कौन से, प्रभाकर वर्धन। फर्स्ट कौन थे, फर्स्ट पुष्यभूति, पुष्यभूति के बाद में सेकंड कौन आते हैं, प्रभाकर वर्धन। तो ये रूल करते हैं प्रभाकर वर्धन, Vardhana dynasty पर, वर्धन वंश पर। तो प्रभाकर वर्धन के दो बेटे होते हैं, कौन से, राज्यवर्धन और हर्षवर्धन। किसके बेटे होते हैं, राज्यवर्धन और हर्षवर्धन। राज्यवर्धन और हर्षवर्धन प्रभाकर के बेटे होते हैं। और प्रभाकर की जो बेटी होती है वो होती है राजश्री, यानी तीन, तीन संतान हो गई इनकी प्रभाकर वर्धन की। फर्स्ट राज्यवर्धन जो कि बेटे हैं, सेकंड हर्षवर्धन जो कि बेटे हैं, थर्ड राजश्री जो कि पुत्री है प्रभाकर वर्धन की। तो अब हम देखते हैं कि हर्षवर्धन, अब हम देखेंगे कि राज्यवर्धन और हर्षवर्धन किस प्रकार से लड़ाई करते हैं, किस प्रकार से राजा बनते हैं।
तो इस चार्ट के माध्यम से मैं आपको Vardhana dynasty का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करवाऊंगा। तो राजवर्धन कौन है? प्रभाकर के बड़े बेटे। और हर्षवर्धन कौन है? तो जो राजवर्धन के छोटे भाई हर्षवर्धन। और तीसरी संतान थी प्रभाकर की जो थी राजश्री, और राजश्री की शादी करवाते हैं ग्रहवर्मन से, जो कि कन्नौज के रूलर होते हैं। कौन करवाते हैं? प्रभाकर। तो सबसे पहले राजवर्धन, तो राजवर्धन अपने बेटे, अपने पिता की मृत्यु के बाद में, प्रभाकर की मृत्यु के बाद में प्रभाकर के जो बेटे हैं राजवर्धन, वो पूरे Vardhana dynasty को कंट्रोल करते हैं। कौन कंट्रोल करते हैं? जो बड़े बेटे राजवर्धन होते हैं वो। राजवर्धन किसके बेटे होते हैं? राजवर्धन प्रभाकर के बड़े बेटे होते हैं राजवर्धन, जो कि पूरे Vardhana dynasty को कंट्रोल करते हैं राजवर्धन। और हमने बताया, हमने देखा था कि जो तीसरी संतान थी राजश्री, तो राजश्री की प्रभाकर जो हैं वो शादी करवाते हैं राजश्री, राजश्री की शादी सॉरी ग्रहवर्मन से करवाते हैं। किससे? जो कि कन्नौज का रूलर होता है। तो वापस देखते हैं कि प्रभाकर जो हैं वो अपनी बेटी की शादी यानी राजश्री की शादी ग्रहवर्मन से करवाते हैं, जो कि कन्नौज के रूलर होते हैं यानी कन्नौज के शासक होते हैं। ठीक है। और अब जो ग्रह रा, पूरी जो Vardhana dynasty थी, तो Vardhana dynasty के जितने भी रूलर रहे हैं उनके मेन जो दुश्मन थे वो थे शशांक और देवगुप्त। यानी शशांक मालवा के किंग थे यानी रूलर थे, और देवगुप्त यानी गौड़ के रूलर थे। अब ये एरिया किस किस जगह पर आते हैं? थानेश्वर, कन्नौज, मा-, मालवा और गौड़, वो बताता हूँ। तो गौड़ जो है वो कहाँ आता है? तो वेस्ट बंगाल में, और मालवा मध्य प्रदेश में अभी, और कन्नौज यानी अभी यूपी है, थानेश्वर, थानेश्वर यानी जो अभी हरियाणा है। तो ये एरिया जो है वो इसी जगह पर आते हैं। तो Vardhana dynasty सबसे पहले कौन से एरिया पर रूल, रूल करती है, रूल करना स्टार्ट करती है? तो थानेश्वर के एरिया से, जो कि अभी कहाँ आता है? हरियाणा में। हरियाणा से स्टार्ट करती है Vardhana dynasty अपना रूल। तो अब जो होते हैं वो शशांक और देवगुप्त एक प्लान करते हैं। तो इस प्लान में क्या होता है कि ये शशांक और देवगुप्त दोनों कन्नौज के जो रूलर होते हैं ग्रहवर्मन, उनकी, उनकी जो है वो हत्या कर देते हैं, मार डालते हैं, और पूरा कन्नौज जो है वो ये दोनों ले लेते हैं। कौन लेते हैं कन्नौज को? शशांक और देवगुप्त, ये पूरे कन्नौज को ले लेते हैं। उसमें क्या होता है, जो राजश्री थी, कौन? राजश्री, राजश्री किसकी बेटी थी? प्रभाकर की। ये जो राजश्री जो है वो अपनी जान बचाने के लिए किसी अनजान जगह पर चली जाती है, किसी जंगल में भाग जाती है। कौन? राजश्री। क्यों भागती है? तो अपनी जान बचाने के लिए, क्योंकि ग्रहवर्मन को तो वो मार देते हैं ये दोनों, तो अपनी जान बचाने के लिए राजश्री भाग जाती है और कन्नौज को पूरा कंट्रोल में ले लेते हैं राज शशांक और देवगुप्त। फिर इस बात से क्या होता है, इस बात से हमारे क्या काम है? तो इस काम से, इस बात से हमें यह काम है कि फिर जो राज्यवर्धन होते हैं प्रभाकर के बेटे, वो इनसे युद्ध करते हैं। तो इनसे युद्ध करते हैं तो ये क्यों कि क्यों युद्ध करते हैं कि ये गृहवर्मन को मार देते हैं और राजश्री भी भाग जाती है और पूरा कंट्रोल ये ले लेते हैं, कन्नौज पर पूरा कंट्रोल ये दोनों करते हैं। तो राजवर्धन को गुस्सा आता है और राजवर्धन जो है वो देवगुप्त से और शशांक से लड़ाई करते हैं। तो राजवर्धन के द्वारा गुस्से गुस्से में देवगुप्त जो है वो मारे जाते हैं, देवगुप्त मारे जाते हैं। बट उनके देवगुप्त के एक और मित्र थे शशांक। ये शशांक क्या करते हैं कि ये शशांक वापस राजवर्धन को मार दे, मार देते हैं। ठीक है, तो राजवर्धन सक्सेस नहीं हो पाए थे। राजवर्धन ने हालांकि देवगुप्त को तो मार दिया था पर शशांक को नहीं मार पाए थे, और शशांक ने क्या किया कि राजवर्धन को मार दिया उल्टा। तो अब और मुसीबत बढ़ गई। तो फिर जो राजवर्धन थे वो भी मर गए, ग्रहवर्मन थे वो भी, उनकी भी मौत हो गई, और राजश्री जो थी वो भी किसी जंगल में भाग गई अनजान जगह पर। फिर जो रूलर बनते हैं Vardhana dynasty के, वो आते हैं हर्षवर्धन, जो कि 16 साल की एज में ही राजा बनते हैं, रूलर बनते हैं, रूल करते हैं पूरे Vardhana dynasty पर। तो ये हर्षवर्धन फिर क्या करते हैं, पूरा कंट्रोल जो होता है वो शशांक के हाथ में होता है, क्योंकि जो देवगुप्त था वो भी मारा गया था किसके द्वारा, तो राजवर्धन के द्वारा। तो शशांक जो होते हैं वो हर्षवर्धन के बड़े भाई की हत्या कर देते हैं, यानी राजवर्धन की। तो हर्षवर्धन जो होते हैं वो सेकंड रूलर होते हैं। कौन? Second ruler. तो हर्षवर्धन क्या करते हैं, इस शशांक को मार देते हैं, शशांक को मार देते हैं, पूरी तरह से ख़त्म कर देते हैं। और जो कन्नौज होता है वो अपने साम्राज्य में मिला लेते हैं, अपनी डायनेस्टी में मिला लेते हैं हर्षवर्धन। सॉरी, अपनी सिस्टर जो थी बहन, उसको भी ढूंढ निकालते हैं और पूरी तरह से वापस सही कर देते हैं, बट अपने भाई को वापस नहीं ला पाते हैं। बट अपनी सिस्टर जो खो गई थी उस समय, यानी किसी अनजान जगह पर भाग गई थी, उसको भी हर्षवर्धन जो है वो पूरी तरह से सक्सेसफुली वापस ले आते हैं। तो इसको एक बार और वापस देखते हैं, यानी राजवर्धन जो है वो किसको मारता है, देवगुप्त को। क्यों मारता है? क्योंकि देवगुप्त ने और शशांक ने मिलकर उसके राजश्री के हस्बैंड को मारा था, तो राजवर्धन जो है वो देवगुप्त को मार देते हैं और देवगुप्त को मार देते हैं तो शशंक जो होता है वो वापस इसका दूसरा मित्र होता है देवगुप्त का, तो शशंक जो होता है वो इस हर्षवर्धन को मार देता है। और ग्रहवर्मन को मारने के बाद में जो राजश्री होती है वो किसी अनजान जगह पर चली जाती है, यानी भाग जाती है अपनी जान बचाने के लिए। तो फिर कौन बचे? शशंक। शशंक कहाँ पर राज कर रहे थे? कन्नौज पर। और अब फिर राजवर्धन के बाद में, राजवर्धन के बाद में जो रूलर बनते हैं, राजवर्धन की मृत्यु हो जाती है, शशंक मार देते हैं। फिर रूलर कौन बनते हैं? फिर रूलर बनते हैं हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन जो है वो इस शशंक को मारते हैं। शशंक को क्यों मारते हैं? क्योंकि शशंक ने मिलकर, शशंक ने देव के, देवगुप्त के साथ में मिलकर उनके बेटी के पति को मार दिया था और कन्नौज छीन लिया था, इसीलिए हर्षवर्धन जो है वो शशंक को भी मार देते हैं। तो और फिर जो है वो कन्नौज वापस जीत लेते हैं और अपने Vardhana dynasty में भी, Vardhana dynasty में मिला लेते हैं और अपनी जो सिस्टर थी राजश्री उसको भी ढूंढ निकालते हैं हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन को जो है वो ग्रेटेस्ट रूलर माना जाता है Vardhana dynasty के। और ये सब काम ये 16 साल की एज में ही करते हैं, ठीक है। 16 साल की एज में इनके सामने इतनी मुसीबतें थी, आप देख लीजिए। शशंक को मारा, कन्नौज को वापस अपने जो, जो Vardhana dynasty थी उसमें मिलाया और राजश्री जो कि इनकी सिस्टर थी उनको भी वापस खोज निकाला। तो ये सारा कॉन्सेप्ट आप समझ गए होंगे। तो यही हमारी बुक में दिया हुआ है, इसी बात का ध्यान रखना है। और पूरा जो टिप टॉप जो है यही कॉन्सेप्ट हमारी टेंथ की बुक में दिया हुआ है। तो अब हम जो है वो, वो पढ़ेंगे। तो बुक का जो है वो पढ़ने से पहले मैं आपको इन महान रूलर, ग्रेटेस्ट रूलर हर्षवर्धन के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। तो हर्षवर्धन के बारे में बताता हूँ। तो हर्षवर्धन जो होते हैं वो रूलर होते हैं Vardhana dynasty के, यानी ग्रेटेस्ट रूलर होते हैं, ग्रेटेस्ट मोस्ट पावरफुल रूलर होते हैं। आप देख सकते हैं कि 16 साल की एज में उन्होंने अपने भाई की मृत्यु, जिस अपने भाई को जिसने मारा था, यानी राजवर्धन को जिसने मारा था शशंक ने, उसको मारते हैं। अपनी राजश्री जो सिस्टर थी उसको भी ढूंढ निकालते हैं, जो कि कहीं खो गई थी, अपनी जान बचाने के लिए किसी अनजान जगह पर भाग गई थी, उसको भी जो है वापस ले आते हैं। और कन्नौज को जो है वो भी Vardhana dynasty में मिला लेते हैं। तो देख सकते हैं इनके कितने महान काम थे। तो हर्षवर्धन जो थे वो ग्रेटेस्ट रूलर थे। He was made king at the age of 16, यानी ये 16 साल की एज पर ही जो है वो राजा बनते हैं। He was the greatest greatest of Vardhana dynasty, यानी ये जो है वो ग्रेटेस्ट रूलर होते हैं। यहाँ पर रूलर है, यानी ये जो होते हैं हर्षवर्धन वो ग्रेटेस्ट रूलर होते हैं, वो मैंने आपको बता दिया है किस प्रकार से। He was also called Shiladitya, इनको जो है वो शिलादित्य नाम से भी जाना जाता है, यानी शिलादित्य भी कहते थे। आफ्टर डिफीटेड शशंक, He made Kannauj his capital, यानी ये जो होते हैं वो शशांक को हरा देते हैं। किसको? हमने पढ़ा था शशांक को हरा देते हैं। क्यों? क्योंकि शशांक ने देवगुप्त के साथ में मिलकर जो इस हर्षवर्धन की जो सिस्टर थी कौन, तो जो राजश्री, उसके पति को मारता है ये शशांक देवगुप्त के साथ में मिलकर। और शशांक जो होता है वो हर्षवर्धन के बड़े भैया राज्यवर्धन को भी मार देता है, इसीलिए हर्षवर्धन इन दोनों का बदला लेने के लिए शशांक को मार देते हैं, यानी युद्ध में हरा देते हैं। तो युद्ध में हराने के बाद या मारने के बाद फिर जो है कन्नौज को छीन लेते हैं और हर्षवर्धन जो है वो कन्नौज को लेने के बाद कन्नौज को जो है उनकी कैपिटल बना देते हैं, यानी राजधानी बना देते हैं। कौन? Harshvardhan. He was defeated by Pulakeshin second. और जो हर्षवर्धन जो होते हैं वो लास्ट में किस प्रकार से हारते हैं, तो ये पुलाकेशिन सेकंड नाम के आदमी से, यानी पुलाकेशिन सेकंड नाम के रूलर से हार जाते हैं। ये कौन होता है वो हम आगे देखेंगे। तो अब हम पढ़ेंगे Vardhana dynasty के बारे में जो हमारी बुक में दे रखा है। वैसे तो हमने इससे पहले जो भी देखा था वो Vardhana dynasty के बारे में देखा था, यानी Vardhana dynasty हमने पूरी तरह से कंप्लीट पढ़ ली है। पर हमारी ड्यूटी है कि हम जो हमारी बुक में दिया हुआ है वो हम लाइन टू लाइन पढ़ें। तो अब हम लाइन टू लाइन पढ़ते हैं जो कि हमारी बुक में दिया हुआ है। तो Vardhana dynasty का जो दूसरा नाम है वो है पुष्यभूति डायनेस्टी। इसको Vardhana dynasty कहो या पुष्यभूति डायनेस्टी कहो, एक ही बात है। तो फर्स्ट लाइन जो है हमारी बुक में दी हुई वो है कि this dynasty was founded by Pushyabhuti in sixth century near Thaneshwar. यानी ये डायनेस्टी फाउंड की जाती है पुष्यभूति के द्वारा सिक्स्थ सेंचुरी में, और कहाँ पर, तो थानेश्वर के पास में। Initially capital was Thaneshwar, later Kannauj become capital. पहले जो थी वो इसकी कैपिटल थानेश्वर थी। ये थानेश्वर कहाँ पर आता है? हरियाणा में। और कन्नौज को जो है वो इसकी सेकंड कैपिटल बना दी गई, यानी पहले कैपिटल थी थानेश्वर और थानेश्वर को इसकी राजधानी हटाकर फिर नई राजधानी बना दी, जिस कहाँ पर बनाई तो कन्नौज में। Pushyabhuti was worshipper of Lord Shiva. और पुष्यभूति जो थे, जो कि फर्स्ट रूलर थे, वो भगवान शिव के पुजारी थे, यानी भगवान शिव की पूजा करते थे। Important rulers of this dynasty, इस डायनेस्टी के इंपॉर्टेंट रूलर कौन कौन हैं? पुष्यभूति इतने इंपॉर्टेंट रूलर नहीं थे। प्रभाकर वर्धन, राज्यवर्धन और हर्षवर्धन, ये जो थे वो तीन मेन इंपॉर्टेंट रूलर थे Vardhana dynasty के। तो सबसे पहले है Rajyavardhan become the king after the death of his father Prabhakar Vardhan. यानी जो राज्यवर्धन है, राज्यवर्धन राजा कैसे बनते हैं? जब इनके पिता की मृत्यु हो जाती है, इनके पिता की मृत्यु के दौरान ये जो है वो रूलर बनते हैं, यानी राजा बनते हैं। Rajyavardhan was killed by Gaur, इसको गौर को या गौड़ एक ही बात है, यानी Rajyavardhan was killed by Gaur ruler Shashank in 606 CE। यानी राज्यवर्धन जो है वो, राज्यवर्धन जो है वो किसके द्वारा मारे जाते हैं? जो गौर के रूलर, यानी गौड़ के रूलर शशांक जो होते हैं उनके द्वारा माने मारे जाते हैं राज्यवर्धन।
ठीक है, वो हमने देखा था कि शशांक और देवगुप्त दोनों मित्र थे। इन्होंने, इन दोनों ने क्या किया कि जो राज, राजश्री थी, मतलब कि राज, राज्यवर्धन की और हर्षवर्धन की जो छोटी बहन, उसके पति को मारा था इन दोनों ने, जिसका नाम था ग्रहवर्धन। और जो कन्नौज था, था वो भी इन दोनों ने ले लिया। तो राज्यवर्धन को गुस्सा आया तो राज्यवर्धन ने क्या किया कि देवगुप्त को मार दिया, पर शशांक को नहीं मार पाए और शशांक ने इनको मार दिया उल्टा। ठीक है, तो राज्यवर्धन की मृत्यु किसके द्वारा हुई? तो शशांक के द्वारा। अब हम पढ़ेंगे हर्षवर्धन के बारे में। तो after the death of Rajyavardhan, his younger brother Harshvardhan become the ruler and killed for forty years. यानी हमने देखा था कि जो प्रभाकर थे, प्रभाकर के तीन संतान थी, फर्स्ट राज्यवर्धन, सेकंड हर्षवर्धन और तीसरी सबसे छोटी जो थी वो राजश्री यानी पुत्री थी। तो राज्यवर्धन जो थे, सबसे पहले पुष्यभूति की जो पुष्यवर्धन की जो मृत्यु हुई तो राजवर्धन बने राजा, और राजवर्धन की मृत्यु हुई तो कौन बने? हर्षवर्धन। अब हम हर्षवर्धन के बारे में देखेंगे। हर्षवर्धन के हर्षवर्धन के बारे में देखने से पहले आप ये याद रखना है कि हर्षवर्धन जो थे वो मोस्ट पावरफुल रूलर थे, मोस्ट इम्पोर्टेंट रूलर थे Vardhana dynasty के। ये आपको याद रखना है। पूछा जा सकता है कि who is the most important ruler of Vardhana dynasty, तो आपको बताना है Harshvardhan. After the death of Rajyavardhan, his younger brother Harshvardhan become the king and ruled for forty years. यानी राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद में उनके छोटे भाई हर्षवर्धन जो हैं वो राजा बनते हैं और चालीस साल तक रूल करते हैं Vardhana dynasty पर। Harshvardhan did not have any sibling, so this dynasty ended after his death. यानी हर्षवर्धन की कोई संतान नहीं थी, सिबलिंग मतलब कोई संतान नहीं थी, तो उसके कारण जो है हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद में ये जो डायनेस्टी जो है वो ख़त्म हो जाती है। When Shashank killed Rajvardhan, his younger sister Rajshri left home and went to some unknown place save her life, but Harshvardhan found her later. यानी जब जब जो है ग्रहवर्धन की शशांक जो है, शशांक और जो देवगुप्त जो थे उन दोनों ने मिलकर ग्रहवर्मन को मारा, तब जो राजश्री थी यानी इसकी वाइफ ग्रहवर्धन की, ग्रहवर्मन की जो वाइफ थी राजश्री, वो किसी अनजान अनजान जगह पर भाग गई थी। तो अनजान जगह पर भाग गई थी क्योंकि अपनी जान बचाने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए किसी अनजान जगह पर भाग गई थी। तो वो उनको कौन ढूंढता है? तो हर्षवर्धन जो है वो ढूंढते हैं। हर्षवर्धन क्यों ढूंढते हैं? क्योंकि राजश्री उनकी बहन थी यानी सिस्टर थी। नेक्स्ट है, he sign a friendship treaty with Bhaskar Varman the king of Kamrup यानी आसाम। मैंने बताया था ना कि जो गुप्त जो गुप्त थे और जो शशांक थे, तो अब इन दोनों को किसने मारा? एक को तो राजवर्धन ने मारा और दूसरे को जो है वो हमने पढ़ा था कि हर्षवर्धन ने मारा। तो हर्षवर्धन जो थे वो अकेले इनको नहीं मार पाए थे, किसको? शशांक को। तो हर्षवर्धन ने किसकी मदद ली थी? तो भास्कर के, भास्कर वर्मन नाम के एक किंग थे जो कि कैमरब के थे, यानी कैमरब अभी आसाम में आता है, आसाम की जगह जो अभी है उसी जगह कैमरब था, यानी कैमरब स्थान कहा जाता था पहले। तो वहाँ के जो किंग थे भास्कर वर्मन, उनकी मदद लेते हैं हर्षवर्धन और ये दोनों मिल के शशांक को मारते हैं। तो ये कुछ नहीं है, शशांक को मार देते हैं। फिर क्या होता है कि हर्षवर्धन के मन में ख्याल आता है अपने साम्राज्य को बढ़ाने का, यानी अपने वंश को बढ़ाने का, डायनेस्टी को बढ़ाने का। तो ये क्या करते हैं कि अपनी आर्मी को साउथ की तरफ भेजते हैं। कौन सी तरफ? साउथ की तरफ भेजते हैं। तो साउथ की तरफ में जो है वो साउथ की तरफ में पुलाकेशिन सेकंड नाम के एक आदमी जो है वो रूल कर रहे होते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं कि इनको आगे नहीं बढ़ने देते हैं और पुलाकेशिन सेकंड नाम के आदमी जो हैं, ये किंग जो हैं, वो इनको वहीं मार देते हैं नर्मदा, नर्मदा रिवर के किनारे, यानी नर्मदा जो नदी है उसके किनारे जो है पुलाकेशिन सेकंड नाम के आदमी जो हैं वो हर्षवर्धन को मार देते हैं। और हर्षवर्धन को जो नर्मदा रिवर के, नर्मदा रिवर से आगे नहीं जाने देते हैं और वहीं मार देते हैं, ठीक है। तो in south his army were forced to return from the bank of river Narmada by king Pulakeshin second. यानी इन्होंने जो है वो इनकी आर्मी भेजी थी, हर्यंक ने, सॉरी हर्यंक नहीं, जो हर्षवर्धन थे उन्होंने अपनी आर्मी भेजी थी अपने साम्राज्य को, अपने वंश को बढ़ाने के लिए। पर पुलाकेशिन सेकंड नाम के जो किंग थे उन्होंने उस, उन सेना को ज़बरदस्ती नर्मदा रिवर के किनारे से वापस पीछे भेज दिया और आगे नहीं जाने दिया। और वो हमारी बुक में नहीं दिया हुआ है, बट मैं बता दूं कि पुलाकेशिन सेकंड ने ही हर्षवर्धन को मार दिया था और जो नर्मदा रिवर थी उसे आगे नहीं जाने दिया। और अब थोड़ा इनके लाइफ के बारे में देखते हैं कि इनको क्या क्या टाइटल मिले हुए हैं। और तो he was given the title of Maharajadhiraj. जो हर्षवर्धन है इनको टाइटल भी मिला हुआ है महाराज महाराजाधिराज का। He was a worshipper of Lord Shiva and sun. भगवान शिव के और सूर्य के जो थे ये पूजा करते थे। कन्नौज वाज द कैपिटल. इन्होंने कैपिटल जो थी वो कन्नौज को बनाई। पहले कौन सी थी? तो पहले जो थी वो थानेश्वर इनकी कैपिटल थी, बाद में इन्होंने कन्नौज को अपनी कैपिटल बनाई। और बन भट, Banabhatta who wrote Harshcharit, Harshacharita was his court poet. यानी हर्ष केरिटे नाम के एक, हर्ष केरिटा नाम के एक इनके कोर्ट पोइट थे, यानी कोर्ट के कवि थे।
जिन्होंने एक बुक लिखी बन भट्टा, जिसके अकॉर्डिंग हमको ये सारा कुछ पता चलता है इनके बारे में। इन्होंने कैपिटल कन्नौज बनाई, ये किसके पुजारी थे, इनको महाराजा धीराज का टाइटल मिला, ये पुलाकेशिन सेकंड के द्वारा मारे गए, ये सब हमें इसी से पता चलता है इस बुक से। और he use to organise a big ceremony once in five year near Prayag and perform charity and many welfare works. यानी इससे हमें यह भी पता चलता है इस बुक से कि ये जो है वो एक बड़ी केयर मनी ऑर्गेनाइज करवाते थे हर पाँच साल में, ठीक है। हर पाँच साल में एक बड़ी केयर मनी ऑर्गेनाइज करवाते थे। उस केयर मनी के दौरान ये जो थे वो लोगों को दान देते थे और पब्लिक वेलफेयर का वर्क करते थे। कहाँ पर? तो प्रयाग के पास में, एक प्रयाग नाम की जगह थी उसके पास में। तो हर पाँच साल में ये केयर मनी अटेंड करते थे और दान देते थे लोगों को, और इनके पास में जो होता था वो सब कुछ दे देते थे और लोगों का वेलफेयर करते थे। द चाइनीज ट्रैवलर हैनसांग, इसको कहा, इसको कहते हैं हैनसांग। तो the Chinese travel Hiuen Tsang attend sixth ceremony of such kinds. यानी मैंने कहा था ना कि पाँच, हर पाँच साल में ये केयर मनी अटेंड करवाते थे। हर पाँच साल में कौन अटेंड करवाते थे केयर मनी? तो केयर मनी अटेंड करवाते थे हर्षवर्धन। तो जब इनकी ये छठी केयर मनी हुई थी, इसी प्रकार से छठी केयर मनी हुई थी, छठी से इन्होंने पांचवी करवाई होगी, चौथी करवाई होगी, धीरे धीरे एक से पाँच छः तक गए थे। यानी वन फर्स्ट केयर मनी करवाई थी, second ceremony, third ceremony, fourth ceremony, fifth ceremony और सिक्स्थ केयर मनी में जो है वो हेसांग नाम के एक चाइनीज ट्रैवलर है, उन्होंने सिक्स्थ केयर मनी जो थी वो अटेंड की थी। तो बस यही दे रखा है हमारी बुक में और यहीं तक हमको पढ़ना है। तो जो मैंने चार्ट बताया था पूरा वही हमारी बुक में दिया हुआ है और वो भी चार्ट भी हमने पढ़ लिया है और हमारी बुक में जो दिया हुआ है वो भी लाइन टू लाइन पढ़ लिया है।